लोकसभा 2024 के दूसरे चरण के चुनाव का आगाज शुक्रवार 26 अप्रैल को हुआ। इस मौके पर यवतमाल वाशिम लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र के तहत आने वाले दिग्रस शहर में सुबह से ही अनेकों पोलिंग बूथों पर बड़ी संख्या में मतदान करने पहुंचे मतदाताओं में उत्साह नजर आया है।
टीवी चैनलों से लेकर सोशल मीडिया तक और सोशल मीडिया से लेकर गांव, कस्बों, शहर तथा देहातों के नुक्कड़ तक इन दिनों सिर्फ और सिर्फ लोकसभा चुनाव 2024 की ही चर्चा जोरों शोरों से चल रही है। शुक्रवार 26 अप्रैल 2024 को लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण के लिए मतदान प्रक्रिया का आगाज हुआ। इस दौरान यवतमाल वाशिम लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र में आने वाले दिग्रस शहर में मतदाताओं के बीच भारी उत्साह नजर आया। शहर और तहसील भर के अनेकों पोलिंग बूथों पर मतदाताओं के उत्साह का अंदाजा उनकी भीड़ से लगाया जा सकता है। कई बूथों पर दोपहर तक मतदाताओं की भीड़ कम होने का नाम नहीं ले रही थी। हर कोई अपने दोस्त, अपने परिवार और परिचितों को लेकर मतदान केंद्र पर पहुंचता नजर आया। दिग्रस में महाविकास आघाड़ी के उद्धव ठाकरे गुट शिवसेना के लोकसभा उम्मीदवार संजय देशमुख ने अपने परिवार के साथ सुबह सवेरे चिंचोली गांव के मतदान केंद्र पर मतदान किया। इसके अलावा शहर के खासोआम नागरिकों ने भी अपने काम और व्यस्तता से समय निकालकर मतदान केंद्रों का रुख करते हुए अपने राष्ट्रीय कर्तव्य को अदा किया। क्या युवा, क्या बुजुर्ग, क्या महिलाएं और क्या पुरुष, हर कोई जल्द से जल्द अपना मतदान कर मतदान की अपनी राष्ट्रीय और नैतिक जिम्मेदारी को निभाने में तत्पर नजर आया। दोपहर की कड़ी धूप में भी दिग्रस शहर तथा परिसर के मतदाताओं के उत्साह में किसी तरह की कोई कमी नजर नहीं आई, बल्कि खिली खिली मुस्कान के साथ कई मतदाता बगैर कुछ कहे अपनी खुशी का इजहार कर रहे थे। INBCN news चैनल के कैमरे के सामने मतदान का हक अदा कर चुके मतदाताओं ने उंगली पर लगे स्याही के निशान को दिखाते हुए अप्रत्यक्ष रूप से अन्य मतदाताओं को मतदान में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेने के लिए प्रोत्साहित किया। दोपहर को खबर लिखे जाने तक पोलिंग बूथों पर मतदाताओं की भीड़ घटने के बजाय उसमें काफी इजाफा नजर आया, जिसे देखकर एक बात तो साफ हो गई कि किसी जमाने में लोकसभा चुनाव का ताना बाना सिर्फ और सिर्फ केंद्र के मुद्दों के इर्द गिर्द बुना जाता था। उस समय देहात और गांव और छोटे शहरों के मतदाता लोकसभा चुनाव में केवल औपचारिक रूप से शामिल होते थे, लेकिन इस बार इस चुनाव में मतदाताओं ने अपने निजी कयास, अपेक्षा और तर्क बुद्धि के साथ हिस्सा लेना पसंद किया है। देखना होगा कि मतदाताओं के उत्साह के साथ संपन्न हुए लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण के चुनावी नतीजों का ऊंट आखिर किस करवट बैठता है। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।